Shri Radhe. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कथा लेके आया हूँ। आज की कथा है सौम्या किशोरी जी की। आप कहेंगे कि ये सौम्या किशोरी कौन है, तो मैं बता दूँ, ये लड्डू गोपाल Janardan उनकी किशोरी जी, उनकी लाडली, उनकी प्यारी श्री राधा रानी है सौम्या किशोरी जी। ये कथा मुझे भेजी है पिया जी ने, जो दिल्ली नजफगढ़ में रहती हैं। उन्हीं की जबानी उनकी सौम्या की कथा सुनते हैं, बड़ी प्यारी है। वो कहती हैं, बात तब की है जब मेरे सौम्या Janardan की शादी हुई। Janardan मैंने आपको पहले ही बताया लड्डू गोपाल हैं, तो उनके लिए जो किशोरी जी आई वो सौम्या हैं। सौम्या Janardan की शादी हुई है, उसके एक महीने बाद हमारा वृंदावन जाना हुआ। वैसे इतनी जल्दी नहीं जाते, उस टाइम पहली बार इतनी जल्दी गए थे। ऐसा भाव आया मन में कि जैसे वो पग फेरे के लिए अपने मायके जा रही है। पता नहीं कैसे अचानक प्रोग्राम बन गया। तभी मेरे मन में एक भाव आया कि मैं तो सास हूँ सौम्या की, शादी के बाद पहली बार अपनी बहू के मायके जा रही हूँ, शगुन तो मिलना चाहिए। फिर आया, सास को तो साड़ी मिलती है, ऐसा तो कैसे भी नहीं हो सकता था। ख्याली बातें थी, मन में तो आता है, पर एक प्रसादी मिल जाए वो ही बहुत बड़ी बात होगी, पर वो भी नहीं हो सकता था। फिर मन ही मन बोला, हे राधा रानी, अगर आप भी मुझे सास के रूप में स्वीकार करती हैं तो चाहे माला ही मिले, लेकिन कुछ तो मिले। सही बताऊं तो लालच नहीं था, बस मेरी कोई औकात नहीं उनको बहू के रूप में पाऊं, पर उनकी कृपा हो तो कुछ भी हो सकता है। बस एक संकेत चाहती थी कि उन्होंने मुझे सास मान लिया है, मैं मानती हूँ, और उन्होंने भी रिश्ता स्वीकार कर लिया है। खैर, जाने लगे तो जो गाड़ी वाले भैया थे उन्हें ग्यारह बजे आना था और आए वो तीन बजे। अब देखिए, गाड़ी वाला अगर लेट आए तो मूड तो वैसे ही ख़राब हो जाए। अब मूड ख़राब हो गया, बहुत लेट आए, इतना टाइम तो जाने में लगेगा, आज का दिन तो मानो ख़राब ही हो जाएगा।
तब तक मंदिर भी बंद हो जाएंगे। पर उन भैया ने साढ़े पाँच बजे कोकिला वन पहुंचा दिया। संध्या आरती हो रही थी वहाँ, तब जाके थोड़ा ठीक लगा। उसके बाद नंदगांव, फिर बरसाना। वहाँ पहुंचकर तो रात ही हो गई। मंदिर बंद होने वाला था। हम लोग दर्शन करने गए। शयन आरती की तैयारी हो रही थी। मुझे कुछ नहीं मिला, वहाँ से प्रसादी भी नहीं मिली। मन बड़ा दुखी हुआ, पर कोई बात नहीं, दर्शन बड़े अच्छे हुए। ये क्या कम कृपा थी। हम लोग कम से कम तीस चालीस मिनट वहीं बैठे रहे कि तभी एक औरत वहाँ आई। वो सौम्या को बड़ा लाड़ लड़ा रही थी। मैंने बताया इनको कि आज इनका पगफेरा है। फिर तो Janardan सौम्या की नज़र उतारने लगी। सौम्या बड़ी प्यारी लग रही थी। उसके बाद हम लोग नीचे आए, जहाँ हॉल है, कीर्तन होता है, वहाँ किसी ने भागवत का आयोजन किया था। तो हम लोग परिक्रमा करने लगे। तभी वो भैया आए। उन्होंने बताया वो श्री जी पे जल सेवा करते हैं। बात करने लगे और भैया ने बोला वो हमें श्री जी का डेली दर्शन करवाएंगे वीडियो कॉल से, और मेरा नंबर मांगा। तब मेरे मन में आया, मैं इसे जानती तक नहीं, ऐसे कैसे नंबर दे दूं। फिर खुद ही लगा जैसे सौम्या की मर्जी, ये राधा रानी के महल में मिले हैं तो गलत नहीं हो सकते, एक विश्वास और हो तो वो जाने। उनको नंबर शेयर किया और वो चले गए। हम लोग पाँच मिनट वहाँ बैठे, फिर जैसे ही जाने लगे तो वही भैया अचानक पीछे से आए और एक प्यारी सी चुन्नी मुझे उड़ा दी। वो भी कैसे कि आधी चुन्नी मुझ पे और आधी सौम्या पे। आखिर उसे भी तो मायके से मिलना था ना। मुझे तो लगा सपना देख रही हूँ। उन्होंने सबको माला पहनाई, ऐसा लगा सच में मेरी सौम्या के घर से कोई था। आंखों से अपने आप आंसू बहने लगे। मेरी बेटी भी पहली बार रोने लगी, क्योंकि ऐसा तो सोचा नहीं था। हम लोग आने लगे तो मन आता हम जा रहे हैं, पर जमाई को तो तिलक भी होता है ससुराल में। पर रात हो गई थी, कोई तिलक लगाने वाला नहीं था। हम लोग सीढ़ियों से उतरने लगे तो एक छोटी सी लाडली एकदम सामने तिलक की कटोरी लेके आ गई। आपको पता होगा वहाँ सब लोग राधे राधे वाला तिलक लगाते हैं।
पर उसके पास सिर्फ चंदन था, लाल रंग का। वो कहती हैं मेरे हस्बैंड ने गुस्सा किया और मना कर दिया कि नहीं लगवाना। वो बहुत छोटी थी, तीन साल से ज़्यादा नहीं होगी, पर उसने उछल के सौम्या Janardan का सोफ़ा पकड़ा और Janardan को तिलक लगाया। हाथ उसके सोफे पे ही पहुंच के भाग गई। उसने पैसे भी नहीं लिए। मेरी बेटी बड़ी हंसी, बहुत हंसी। मेरी बेटी बोलती है, मम्मा मम्मा ये पक्का Janardan की साली होगी। लड्डू गोपाल का नाम Janardan. ऐसी हरकत तो सालियां ही करती हैं। मन इतना खुश हुआ कि जैसे श्री राधा रानी ने कहा हो कि हाँ वो भी मुझे अपनी सास मानते हैं। उसके बाद और कुछ बाकी नहीं रहा। कमाल की बात ये कि वो लड़की इतनी छोटे थे कि मेरी गोद तक उसका हाथ नहीं पहुंच रहा था। इनकी लीला ये ही जाने कैसे सबके भाव पूरे करते हैं। तब से लेके आज तक हर महीने वृंदावन जाना हुआ, बरसाना जाना हुआ, और वो भैया उनसे तो फैमिली रिलेशन हो गया। हमारा एक रिश्ता जुड़ा कभी न टूटने वाला बरसाना से। उस रात हम लोग वहीं रुके। सुबह मंगला दर्शन हो गए। बहुत भीड़ होती है उस समय। सब लोग राधा रानी की चौखट को छू रहे थे, पर मैं नहीं छू पाई। तो मन में आया, क्या मैं भी कभी छू पाऊंगी? ऐसी कृपा हुई हमारी सौम्या किशोरी की कि अगली बार वो भैया हमें बिल्कुल अंदर तक ले गए और कहा, मैं सिर्फ चौखट छूना चाहती थी, पर इनकी कृपा तो हर पल महसूस होती है कि शब्दों में बता नहीं सकते। आज सौम्या किशोरी का जन्मदिन है। आप ये फोटो देख रहे हैं सौम्या किशोरी जी की, तो उनके जन्मदिन पर उन्हें बहुत बहुत बधाई हो। ये प्यारी सी कथा सौम्या Janardan की जो मैं आपके लिए लेके आया। आगे भी कुछ कथा कहानियाँ किससे प्रसंग लाता रहूँगा। आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।